आज यहाँ पर एक प्लेन ब्लैक सूट के ऊपर पेंट करने वाली हूँ। ये अनस्टिच ड्रेस है।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ Rimi. अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको मार्क कर लेना है एकदम सेंटर से। बट आप देख सकते हैं ये छोटी छोटी जो हाथ है ना <laughs> छोटा छोटा I mean ये मेरा बेटा है, ये तो तंग तो करता रहता है वीडियो बनाने के टाइम। तो सबसे पहले आपको सेंटर से मार्क कर लेना है और ये है मिरर सर्कल में जो मार्केट में बहुत इजीली मिल जाएगी और इसको चिपकाने के लिए फेविक्रिल की ग्लू ये भी मार्केट में इजीली आपको मिल जाएगी। बट ये काफ़ी पुरानी हो गई तो, तो ये मैंने दूसरा ट्यूब मैंने यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर। तो दोनों साइड पे आपको इक्वल करना है और ये ग्लू से आप मिरर जब चिपकाएंगे ना तो कुछ नहीं होगा, आप वॉश के बाद भी ये इस तरीके से रहेगा, बट आपको हाथ से वॉश करना है। तो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी गैप दे के हमें सारे ग्लू को ग्लू से अप, हमें मिरर को चिपकाना है। पहले आप मार्क कर लीजिए एकदम अच्छे से और आपको कितना लंबा चाहिए, आपकी ये नेक की जो ये लंबाई है आप उस तरीके से बना सकते हैं। किसी को छोटी पसंद है, किसी को बहुत लंबी पसंद है, आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अनस्टिच ड्रेस के ऊपर कर रही हूँ, आप रेडी ड्रेस के ऊपर भी कर सकते हैं। इसको अच्छे से ड्राई होने दीजिए, ये फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स में अच्छे से ड्राई हो जाएगी। तो ड्राई होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं वाइट acrylic colour और ज़ीरो नंबर की राउंड ब्रश से साइड से इस तरीके से कर रही हूँ और यहाँ पर एक इस तरीके से कर रही हूँ। बट क्या है यहाँ पर अगर आपके पास थ्री डी आउटलाइनर है ना तो इसको आप उस तरीके से भी कर सकते हैं, I mean उसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इसमें बहुत ईजी रहता है, बट अगर आपके पास नहीं है तो जैसे कि ब्रश से मैंने किया था ना तो वैसे भी आप कर सकते हैं। तो अब क्या है, यहाँ पर हमें सीधी एक लाइन ड्रॉ कर लेना है इस तरीके से, एकदम सीधा होना चाहिए। और मैं सेम वाइट कलर यूज़ कर रही हूँ, एकदम हल्के हाथ से करें क्योंकि ये लाइन अगर एकदम इधर उधर हो जाएगी ना तो अच्छा नहीं लगेगा। तो एकदम धीरे धीरे करके ये इसको आप थोड़ी सी ब्रॉड भी बना सकते हैं या फिर एकदम पतली भी बना सकते हैं। और कलर भी मनपसंद के कोई भी कलर यूज़ करें। और ये देखिए जो एंड पे मैंने इस तरीके से कर रही हूँ एक वी शेप की तरह। और क्योंकि मेरी ड्रेस ये ब्लैक कलर की है इसलिए सारे मैं यहाँ पर लाइट कलर यूज़ करने वाली हूँ। बट अब कोई लाइट कलर की ड्रेस के ऊपर करते हैं ना तो सारे जो कलर आप यूज़ करने वाले वो डार्क होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं थ्री डी आउटलाइनर यूज़ कर रही हूँ ये फ्लावर बनाने के लिए। बट अब आ, कोई बात नहीं, अगर आपके पास नहीं है ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश और कोई भी मनपसंद के कलर से आप इस तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि ब्रश में मैंने पहले दिखाया इस तरीके से आप कर सकते हैं। बहुत इजी सा एक डिज़ाइन है, कोई भी इसको बना सकते हैं। और और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये थोड़ी थोड़ी गैप दे के आप सारे फ्लावर बना लीजिए। यहाँ पर इस तरीके से आप छोटी छोटी भी बना सकते हैं, एक दो छोटी बना लीजिए।
और ये देखिए मैंने सारे बना लिया है। और अब टील ब्लू बहुत एक खूबसूरत एक शेड है। ये लाइट कलर के ऊपर भी अच्छा लगता है, डार्क के ऊपर भी अच्छा लगता है, इतना प्यारा सा एक शेड है। बट आप कलर ख़रीदने के टाइम ना आप रिसेंट डेट की ही कलर लेना, नहीं तो क्या होती है पुरानी डेट की कलर आपको तो लगेगा कि चलो ठीक है, बट वो ढक्कन ओपन करने के बाद वो कलर बहुत थिक हो जाती है और थिक कलर से पेंट करना बहुत मुश्किल होती है। उसको फिर से आपको मीडियम्स के साथ आपको मिक्स करके फिर से पतली बनानी है, उसमें प्रॉब्लम आई मीन कौन करे भाई इतना। <laughs> तो उससे अच्छा है रिसेंट डेट की कलर लीजिए और एकदम अच्छे से पेंट कर सकते हैं। और कोई पानी मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, बस ब्रश बहुत ज़्यादा ड्राई होने से आप थोड़ी थोड़ी यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो स्पाइरल की जो आप पेंटिंग देख सकते हैं, ये डिज़ाइन कितना ज़्यादा आसान है। और इसको मैंने ज़ीरो नंबर राउंड ब्रश से नहीं कर रही हूँ, इसको मैं दो नंबर की राउंड ब्रश से कर रही हूँ। मुझे थोड़ी सी ब्रॉड चाहिए था इसीलिए। और इस तरीके से आप सारे ड्रेस के ऊपर इस तरीके से पूरा कंप्लीट कर लीजिए। आप टॉप के ऊपर भी कर सकते हैं, आप दुपट्टा के ऊपर भी कर सकते हैं। इस तरीके की डिज़ाइन बहुत अच्छा लगेगा। और इस टाइप की बहुत सारे वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। तो ये देखिए आप इतना तक कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर क्या करूँगी और थोड़ी सी ऐड करूँगी। यहाँ पर कभी-कभी ये जो आ, कभी मतलब सारे जगह पर नहीं, जब जहाँ पर आपको लग रहा है कि ठीक है चलो यहाँ पर थोड़ा गैप है यहाँ पर कर देती हूँ, मैंने इस तरीके से किया है एक्चुअली। तो सेम तरीके से मिरर को पहले चिपका के साइड से आ, आपको इस तरीके से छोटी-छोटी डिज़ाइन करना है। वहाँ पर बड़ी-बड़ी स्पाइरल थी तो यहाँ पर मैंने छोटी-छोटी किया है क्योंकि मैच हो जाएगी और अच्छा भी लग रहा है। सारे ऑल ओवर ड्रेस पे छोटी-छोटी मिरर की जो वर्क है वो बहुत अच्छा लग रहा है। और कंप्लीट होने के बाद सच में बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे तो बहुत पसंद है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन पे बताना आपको ये कैसी लगी। तो सारे जितने मिरर मैंने चिपकाए थे उसके साइड से मैंने इस तरीके से कर रही हूँ। और इसको आप हमेशा हाथ से वॉश करें, कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट इजी या फिर शैम्पू के साथ। और डिज़ाइन के ऊपर आपको स्क्रब ना आई मीन रगड़ना नहीं है, आप एकदम हल्के हाथ से करें। और इसको हमेशा शेडो में सुखाइए, मशीन में बिल्कुल ना वॉश करें, कभी भी नहीं। बस इतना ही करना है। और इसको रिवर्स साइड पे आपको प्रेस करना है, इसके ऊपर आपको आई मीन आयरन नहीं करना है। तो ये देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत, मैं जूम करके भी दिखा देती हूँ एक बार। ज़रूर इसको ट्राई करें। और বাঙালি হলে অবশ্যই বাংলায় কমেন্ট করো, কি জানতে চাও বলতে পারো, সব প্রশ্নের উত্তর পেয়ে যাবে। तो ये देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया है, है ना बहुत खूबसूरत। Thank you so much for watching this video. Have a very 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 good day. Take care. Bye bye. See you soon.